नमस्कार मैं रस्मी मिस्रा आप सभी का स्वागत करती हूं साहित्य जोती में आज की इस वीडियो में हम लोग रविंदर नाथ टैगोड जी द्वारा रचित पसिद्ध कहानी विखारिन पाट के शारांज को तथा इस पाट के बहुँ विकल्पी प्रश्ण को देखेंगे तथा इसके बाद वाली वीडियो में हम लोग इसी पाट के लगुतरिय प्रश्ण बोध मूलक प्रश्ण एवं भासा बोध के प्रश्ण को देखेंगे तो देरीना करते हुए चलिए वीडियो को सुरू करते हैं आईए पाट के शारांज को देखें तो रविंदर नाथ टैगोर जी की जो रचनाय होती है उनमें हमें मुख्य रूप से मानविय मूल्यो और जीवन के प्रती आदर्श का बहुत ही भावात्मक चित्रन देखने को मिलता है उनकी रचनाओं में हमें निम्न, दलित एवं पीडित तथा गरीब वर्गों के लोगों की जो बेदना ह उसको सपष्ट रूप से हम देख सकते हैं उसको उन्होंने वाणी प्रदान की है हमारी आज की जो कहानी है भिखारिन भिखारिन में भी हम उन्होंने एक ऐसे ही असहाय गरीब और पदलित बुढिया के जीवन तथा उसके कश्टो उसके आदर्शो उसके बिचारो तथा उसके करमों को गहरी आतमिय बोध के साथ, मानवय बोध के साथ चित्रत किया है तो कहानी देखते हैं कहानी में मुख्य पात्र जो है वो एक भिखारिन है और वह बिखारिन जो है वो अन्धी है वह प्रति दिन मंदिर के पास खड़ी होकर भीख मांगती है इसके बाद जब वो वापस छोपड़ी में लोटती है अपने घर जब वापस आती है तो उसे और भी कुछ विक्षा प्राप्त हो जाती है वापस आकर जो भी रूपए पैसे उसे मिले होते हैं उसे एक खाण्डे में रखकर जमीन में दवा देती है भीख में मिले आनाज से ही उसका गुजारा हो जाता है वही भीख में मिला आनाज उसके लिए पर्याप्त होता है गुड़िया के पास एक पांच साल का बालग भी था जिसे उसने पहले मेले से पाया था अब वह इस भीक के अन्न से उसका लालन पालन हो रहा है उसका पालन पोशन वह कर रही है भीक मांगर विकारे ने अच्छे पैसे जमा कर लिये थे उसके पास से पैसे छोरी ना हो जा इस डर से उसने नगर सेट के पास अपने पैसे जमा कर रहा दिये थे सेट लोगों के पैसे अपने पास सुरक्षित रखता था इसलिए सभी अपने पैसे जो है उसी सेट के पास जमा किया करते थे कुछ समय के बाद होता क्या है कि बुढिया का जो लड़का होता है वो बिमार पड़ता है और बुडिया जो है अपने बेटे के इलाज के लिए पैसे की जब उसे जरूरत पड़ती है तो वो दोड़ी-दोड़ी सेट के पास जाती है अपने जमा पैसा वापस लेने के लिए लेकिन सेट उसकी बात को स्विकार ही नहीं करता है उसे मुकर जात खाता देखनी के बाद भी वो उसे नहीं कहते हैं और फिर उसे भगा देखते हैं वो बहुत ही गिरगिडाती है लेकिन सेठ पर उसका कोई असर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है निदाश होकर आखिर में जो भिखारिन होती है बच्चे को लेकर सेठ के घर के सामने ही धरने बहुत जाती है ति किसी के भी हटाने से वो नहीं हटती है तब सेठ भगाने आता है लेकिन बच्चे के शरीर पर एक निसान देखर वो यह उसकी बच्चन का खुया हुआ बच्चा ही लिए बच्चे के लिए रोती तडपती रहती है और रोती जड़कती हुई वापस जोपड़ी में चली जाती है इलाज होने की वजह से दवा के प्रभाव से मोहन जो है वो फीक हो जाता है उसका बुखार जो है उतर जाता है लेकिन आखे खोलते ही मोहन जो है सबसे पहले अपनी मा को पुकारता है बिखारिन को ढूड़ने की करता है और जब अपनी मा को नहीं देख पाता है उस विखारिन को अंधी बुढ़िया को नहीं देख पाता है उसकी हालत बिगड़ने लगती है हार करवा सेट जी जो है आखिर में बुढ़िया के पास जाते हैं और बच्चे को बचाने की फरियाद करते हैं विखारिन वापस लोटने को तयार हो जाती है तब सेट जी जो है धन देते हैं उसका धन उसे लोटा देना चाहते हैं विखारे नियह करते हुए रूपया लेने से मना कर देती है कि यह तो उसने मोहन के भविष्ची के लिए ही सम्हाल कर रखा था तो यह मोहन को ही दे दिया जाए तो यह एक तरीके से आप देखो तो आर्थिक सामाजिक रूप से कमजोर होने के बावजोद भी जो विखारे ने उसका मन बहुत बड़ा है और उसने सचे मानवय धर्म का पालन किया है तो वहीं पर जो सेट बनार्सिक दास है वो इतने अधिक अमीर है परंतो फिर भी उनके म में ही मानवय भावना पाई जाती है वही हमें हर जगा सहायता करते हुए दिखलाई देते हैं परंतो ऐसा सत्ते नहीं है प्रेम दया करूना फ्रिपा यह सारी भावनाएं हमें चोटे घरों में गरीब लोगों के भीतर भी दिखाई दे सकती है आईए अब इस पार्ट से स पहला है जोपड़ी के दर्वाजे पर दूसरा है महल के दर्वाजे पर तीसरा है मस्जिद के दर्वाजे पर चौथा है मंदिर के दर्वाजे पर तो रोजाना जो है वह अधी कहा खड़ा रहती थी मंदिर के दर्वाजे पर इसका जो सही विकल्प है वह है चौथा नंब तो इसका जो सही उत्तर है जब वास्ताव में उसका वर्णन किया जाता है तो वो उसका उत्तर क्या है दस वर्ष यदि आप इस पार्टी पुस्तक की दूसरे पढ़ने को पढ़ेंगे तो उसमें इस पर्ष ट्रूप से लिखा हुआ है कि अंधी के साथ एक दस वर्ष का भालक रहता था तो इसका सही विकल्प है दस गहन नंबर प्रष न देखिए उस लड़के का क्या नाम थे यानि कि अंधी के साथ जो लड़का सेट के पास जमा नगदी को कितने वर्ष बादवह मांगने गई थी, तो आप इसका सही उत्तर समझ सकते हैं, क्या हो सकता है, दिखें, इसके विकल्प दिये गए है, पहला विकल्प है, दो वर्ष, दूसरा विकल्प है, तीन वर्ष, तीसरा विकल्प है, चार वर्ष, और उसने जो पैसे जमा किये थे वह पैसे वो कितने वर्ष के बाद मांगने गई थी तो वह जो है नगदी जो है जो जो उसने पैसे जमा किये थे वह उसने दो वर्ष बाद ठीक है इसका जो सही हुदता है दो वर्ष सेट के पास जमान अगदी को कितने वर्षवाद वह मांगने गई थी? दो वर्षवाद, ठीक है? आईए अंगा नंबर प्रश्ण देखते हैं अंगा नंबर प्रश्ण है नहीं तो इस नाम पर एक पाई भी जमा नहीं है कौन कहता है? नहीं तो इस नाम पर एक पाई भी जमा नहीं है इसके चार विकल्ब देखिए पहला है सेट, दूसरा है सेनानी, तीसरा है मुनिम और चौथा है नौकर इसका जो सही उत्तर है वो है तीसरा है मुनिम मुनिम के बास वो जब जाकर कहती है कि मेरे पैसे जमा किये है तो मुनिम जो है वो साप साप कह देता है कि इस नाम पर कोई भी पाई यानि कोई भी पैसा जमा नहीं है इसका सही उत्तर है तीसरा तो आसा है कि आपको यह कहानी समझ में आई होगी और यह वीडियो आप लोगों के लिए उपयोगी होगा किसी के साथ धन्यवाद अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो उपयोगी हो तो जरूर इस चानल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट करना ना भूलें किसी के साथ धन्यवाद